2024 के महासंग्राम में विपक्षी दलों ने जिस तरह से बीजेपी को घेरने की कोशिश की थी, उससे बीजेपी खुद ही विपक्ष में सेंध लगाने में जुट गई है। हालात ऐसे हैं कि विपक्षी दलों में दहशत का माहौल है। जिस तरह से विपक्ष के बड़े नेता बीजेपी में शामिल हो रहे हैं, उससे बीजेपी आत्मविश्वास से भरी हुई है। हालांकि बीजेपी में शामिल होने के पीछे विपक्षी दलों ने नेताओं के अपनी निजी हित है, लेकिन ये सच है कि दल बदलू नेताओं ने मान लिया है कि बीजेपी के अलावा उनके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है। सुनिए इस मुद्दे पर आम जनता का क्या कहना है।
2024 का महासंग्राम शुरू हो चुका है। 2024 का ताज किसके सिर पर बंधेगा वो अलग ही बात है, वो समय बताएगा। लेकिन जिस तरह से भगदड़ मची है दूसरी पार्टी में, विपक्ष के नेताओं में, क्या लगता है कि विपक्ष के नेताओं ने मान लिया है कि बीजेपी के अलावा कोई विकल्प नहीं है और यही वजह है कि विपक्ष के नेताओं ने जो है बीजेपी का यानी भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया है। हम इसी मुद्दे पर लोगों से बात करेंगे कि आखिर विपक्ष की पार्टियों में भगदड़ क्यों मची है। सर, जिस तरह से जो विपक्षी पार्टियां हैं उनके लगातार नेता, चाहे सपा हो, बसपा हो, कांग्रेस हो, लगातार भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम रहे हैं। क्या लगता है कि अब कोई विकल्प नहीं बचा है भाजपा के अलावा?
इसमें कोई शक नहीं है कि सारा देश, सारा विपक्ष, बल्कि सारी दुनिया ये समझ चुकी है कि भारत को विकसित राष्ट्र बनाने की दिशा में जो पार्टी काम कर रही है, जो नेता और सरकार कम काम कर रही है, वो भाजपा सरकार है। आदरणीय मोदी जी प्रधानमंत्री भारत सरकार हैं, वो भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के दिशा में लगे हैं, सतत प्रयत्नशील हैं। और सारे विपक्ष को भी पता है कि सारे देश ने उनको एक मन से अपना नेता मान रखा है और अब की बार मोदी सरकार का जो ये नारा है सबके मनों में बैठ चुका है। और जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा है कि 400 पार, वो सच होके रहेगा और 400 पार नहीं इसके ऊपर जाएगा। और विपक्ष को पता है कि विपक्ष आज तक जो राजनीति कर रहा था, बांटने की, जातियों में बांटने की, समाज को अलग-अलग धर्मों में बांटने की, ऊंच नीच में बांटने की, गरीब अमीर में बांटने की, जो विपक्ष राजनीति कर रहा था वो अब बेमानी हो चुकी है, दिशाहीन और ख़त्म हो चुकी है।
लेकिन सतपाल जी, जिस तरह से विपक्ष आरोप लगाता रहा है, चाहे किसान, किसान बात, किसानों की बात हो, युवाओं की बात हो, बेरोजगारी की बात हो, तमाम लॉ एंड ऑर्डर की बात हो, ऐसे तमाम आरोप लगाता रहा है। और विपक्ष ये कह रहा है कि अब की पूरे देश से एनडीए का सफाया होगा, जबकि एनडीए कह रही कि अब की 400 पार। लेकिन जिस तरह से जो भगदड़ मची है, जैसे भाजपा में या सपा में या फिर बसपा की बात की जाए तो बसपा के वोट बैंक में जिस तरह से सेंध लगाने की कोशिश की जा रही है भारतीय जनता पार्टी द्वारा की जा रही है, क्या लगता है बसपा का मजबूत जो वोट बैंक था उसको अपने पाले में करने की कोशिश की जा रही है? अभी कल ही बसपा के एक सांसद हैं संगीता आजाद, उन्होंने भी भाजपा का दामन थाम लिया है।
बहुत सी विपक्षी पार्टियां अब प्रासंगिक हैं, लेकिन बसपा तो ख़त्म के ख़त्म होने के कागार पर है। इसलिए बसपा की नाव पे जो लोग सवार हैं वो निकल के भाजपा की नाव पर आ रहे हैं, क्योंकि यही देश को तरक्की के मार्ग पर ले जाने वाली नाव है। ये वो जहाज़ है जो देश को तरक्की पर ले जाएगा। आज विपक्ष दिशाहीन है और विपक्ष के जो बड़े नेता, अध्यक्ष और पदाधिकारी हैं वो अपने दल को केवल समेटने में लगे हैं कि इतनी भगदड़ ना मच जाए कि कोई झंडा और डंडा उठाने वाला ना रह जाए, क्योंकि किसी के पास कोई मुद्दा नहीं है। विपक्ष केवल आरोप लगा रहा है, विपक्ष के पास कोई समाधान नहीं है और विपक्ष ने इतने सालों में कुछ किया भी नहीं है। पिछले दस सालों का हम लोग प्रधानमंत्री मोदी जी का जो कार्यकाल देखते हैं, आज देश में सड़कों का जाल है, आधारभूत ढांचे का जाल है, बिजली व्यवस्था है, सोलर का जाल है, एक्सप्रेस वे हैं, हाईवे हैं, देश में कनेक्टिविटी बढ़ी है और देश की साख दुनिया में बहुत ज़्यादा मजबूत होकर उभरी है। और आज सारी दुनिया ये मानती है कि भारत एक मजबूत राष्ट्र है, भारत में एक मजबूत सरकार है और कहीं पर भी इस चीज़ का प्रमाण दिया गया है, खाली ये कहने की बात नहीं है। देश में कहीं पर भी अगर युद्ध काल हुआ है, कोई आपत्ति आई है, कोई भूकंप आया है, कोई तूफान आया है, कोई गृह युद्ध छिड़ा है, तो वहाँ से भारतीयों को सकुशल निकालने के लिए भारत की सरकार हमेशा तत्पर है और एक एक भारतीय को सुरक्षित निकाला है। ताज़ा हमने रूस और यूक्रेन की वार में देखा है कि जो भारतीय छात्र और भारतीय नागरिक वहाँ पर फंसे थे, रूस और यूक्रेन दोनों ने माना कि अगर वो हाथ में तिरंगा लेके चलेंगे तो उनके ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं होगी। ये भारत की साख है।
जाहिर सी बात है, जिस तरह से आपने बताया भारत की ये साख है और भारत जो है पूरी दुनिया में विश्व गुरु बनने की ओर अग्रसर है। जिस तरह से बात कही है, मतलब उसका रिजल्ट ही यही है कि भारत विश्व गुरु बनने की ओर अग्रसर है। हम आपसे बात करना चाहेंगे, क्या नाम है?
इंद्रजीत सिंह।
इंद्रजीत जी, जिस तरह से भाजपा कहती रही है कि दो हज़ार सैंतालीस तक की भारत को विकसित राष्ट्र बना देंगे, क्या लगता है कि 2024 का चुनाव हो रहा है, क्या लगता है जो भारतीय जनता पार्टी ने कहा है दो हज़ार सैंतालीस तक की विकसित राष्ट्र, क्या दो हज़ार सैंतालीस तक मानते भाजपा ही रहेगी?
बिल्कुल भाजपा रहेगी, क्योंकि मोदी जी ने जो भी कहा है, मोदी जी की गारंटी है, वो देते हैं, वो पूरा करते हैं। उन वो अर्थव्यवस्था में भी वो तीसरी अर्थव्यवस्था बनाएंगे और मोदी जी की जो गारंटी है वो कहते हैं, वो करते हैं, उनमें जो विश्वास है वो हो के रहेगा।
सबका साथ, सबका विकास और सबका भरोसा, यही मोदी की गारंटी और यही मानना है, यही वजह है कि जो लोग कह रहे हैं कि 2024 क्या दो हज़ार सैंतालीस तक की ही भाजपा पूरे देश में रहेगी। क्या कहना है आपका, क्या लगता है जिस तरह से भगदड़ मची हुई दूसरी पार्टियों में, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम हरमिंदर सिंह है, मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ नाके।
हरमंदिर जी, ये बताइए, क्या लगता है जिस तरह से 2024 का जो महासंग्राम शुरू हो चुका है, क्या लगता है भाजपा के अलावा कोई, भाजपा ने जो लक्ष्य रखा है यूपी की 80 और पूरे देश में 400 पार का, क्या लगता है वो
हमें लगता है कि बहुमत के साथ इनको आना चाहिए, मगर विपक्ष भी मजबूत होना चाहिए।
क्योंकि अगर विपक्ष मजबूत नहीं होगा कोई कार्य नहीं होगा। क्योंकि हम भी यहाँ पर हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं, तो हमारा विपक्ष ही हमसे काम कराता है, वरना हम काम नहीं कर सकते हैं। ऐसे भी जो सत्ता में है वही काम तभी करते हैं और ढंग से करते हैं जब विपक्ष मजबूत होता है। अगर विपक्ष मजबूत नहीं है तो फिर सत्ता मजबूत नहीं हो पाती।
तो आज के इस दौर में विपक्ष तो कहीं है ही नहीं, मजबूत ही नहीं है।
तो मैं यही तो कहना चाहता हूँ कि विपक्ष को भी मजबूती से आना चाहिए। बीजेपी तो महा मतलब सत्ता में तो पूरी तरीके से प्रबल ताकत के साथ उसको आना चाहिए, मगर विपक्ष में भी विपक्ष बैठना चाहिए। ऐसा ना हो कि सब विपक्षी गायब हो जाए और सत्ता में कोई हो ना।
बिल्कुल, एक, एक अच्छे तरक्की, देश की तरक्की के लिए विपक्ष का भी मजबूती से आना बहुत ज़रूरी है। और यही वजह है कि जो आप लोग हैं इनका कहना है कि सत्ता पक्ष रहे लेकिन विपक्ष भी मजबूती से रहे ताकि वो और लोगों की आवाज़, जनता की आवाज़ को उठा सके, विकास से जुड़े कार्यों को लेकर वो आवाज़ बुलंद कर सके। और जिससे जाहिर सी बात है विकास होगा तो देश का विकास होगा, देश के तमाम लोगों को लाभ मिलेगा। और भी लोगों से बात करेंगे। सर क्या नाम है?
मैं जसपाल सिंह हूँ।
जसपाल जी, क्या लगता है भाजपा का जो जीत का कारवां है 2024 से यही कारवां चलता रहेगा कि विराम लगेगा?
देखिए, जिस प्रकार साक्षरता, खेल खिलाड़ी, इन सब चीज़ों को भारत सरकार आगे लेके चली है। लोगों की सोच बढ़ी है, समझ बढ़ी है। शिक्षा बढ़ने से, शिक्षित होने से लोगों को समझ में आया है कि विकास के ऊपर ही सिर्फ राजनीति होनी चाहिए, जातिगत या राजनीति नहीं होनी चाहिए। तो लोग आज विकास के मुद्दों पे सरकार बना रहे हैं। इसी का उदाहरण हमने देखा, जिन प्रदेशों में भाजपा की सरकार आई वो विकास के मुद्दों पे आई। खिलाड़ियों की बात करें, छोटे से छोटा खिलाड़ी अगर छोटा भी अचीवमेंट करता है देश के लिए तो आदरणीय प्रधानमंत्री जी स्वयं स्वयं उनको फ़ोन करके बधाई देते हैं, जो आ, हमारे देश के लिए खिलाड़ी को और अच्छा प्रदर्शन करने के लिए प्रोत्साहित करता है। इस प्रकार हर क्षेत्र में कोई भी एक भी क्षेत्र ऐसा अछूता नहीं है जिसको आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने नहीं छुआ हो। इसलिए मुझे आशा है कि इन सर्वांगीण विकास को लेके जितने भी शिक्षित हैं, खिलाड़ी हैं, युवा हैं, वो भारतीय जनता पार्टी को ही वोट करेंगे।
भारतीय जनता पार्टी पहली पसंदीदा पार्टी है। और भी लोगों से बात करेंगे। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम वीरेंद्र सिंह है।
वीरेंद्र जी, क्या लगता है 2024 का चुनावी महासंग्राम शुरू हो चुका है, ऐसे में आप किसको मजबूत प्रबल दावेदार मानते हैं?
देखिए, प्रबल दावेदार तो आज भाजपा की सरकार है, क्योंकि उन्होंने जो कार्य किए हैं वो सराहनीय हैं, जैसा कि पूर्व में ही वक्ताओं ने बताया है। और मैं एजुकेशन पे जाऊँ तो आज एजुकेशन का जो स्तर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। आज डिजिटल भारत का जो एक मापदंड आप क्षेत्र में देखते हो वो शिक्षा के ऊपर भी जागरूक हो रहा है। आज बच्चों को कंप्यूटर एजुकेशन दी जा रही है, बच्चों को जागरूक किया जा रहा है। लेकिन मैं इस बात से भी कहने से पीछे नहीं हटूंगा, क्योंकि लोकतंत्र भी जिंदा होना ज़रूरी है। अगर लोकतंत्र नहीं होगा तो कोई भी कार्य उस गति से गतिमान नहीं होगा जो होना चाहिए। तो विपक्ष का भी होना अनिवार्य है। भाजपा जी।
बहुत सही बात कही आपने, विपक्ष का होना भी बहुत ही अनिवार्य है। सत्ता पे भाजपा रहे लेकिन विपक्ष भी मजबूती से रहे। और भी लोगों से बात करेंगे। क्या नाम है भैया आपका?
जितेंद्र।
जितेंद्र जी, क्या लगता है 2024 का चुनाव महासंग्राम शुरू हो चुका है, तो क्या लगता है 2024 में आप किसको जीत का प्रबल दावेदार मान रहे हैं?
मोदी जी को हम पहले भी मोदी जी को दिए हैं वोट, अभी भी मोदी जी।
नहीं, वोट की बात नहीं, आखिर वोट दिए हैं तो क्यों दिए हैं? कोई जहन में आया होगा ना किन मुद्दों पे हम वोट देने जा रहे हैं।
उनका काम सारा गारंटी वाला है, शुरू से ही उन्होंने देश को आगे बढ़ाया है।
यानी मोदी की गारंटी है, मोदी की गारंटी है देश को बढ़ाने की, इसी वजह से आप जो है उनकी पसंदीदा पार्टी भारतीय जनता पार्टी। और भी लोग इस बात का क्या नाम है?
जी, बलजीत सिंह।
बलजीत जी, क्या लगता है 2024 का चुनाव करीब है, ऐसे में किन मुद्दों को लेकर और जिस तरह से भगदड़ मची, अब कोई विपक्ष नहीं है, सभी लोग जो है भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम रहे हैं, क्या लगता है भारतीय जनता पार्टी में ऐसा क्या खास है?
भारतीय जनता पार्टी में सबसे खास बात ये है कि हमारे सिखों का जो मनोबल बढ़ा है, इनके आगे से हम लोग को फुल वो मिली है और फुल ये मेजोरिटी से ही आएंगे।
फुल मेजोरिटी से एक बार फिर एनडीए की सरकार बनेगी, जैसा आप सभी लोग कहना। हम एक बार और सतपाल जी के पास आते हैं। सर, आखिरी सवाल मेरा ये है, अभी तो 2024 की बात हो रही है, आप कह रहे हैं 2024 में 400 पार पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी की यानी एनडीए वाली सरकार फिर बनेगी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी फुल कॉन्फिडेंस में वो करी दो तक की जो है भारत को विकसित राष्ट्र बना देंगे। क्या लगता है चौबीस और सैंतालीस?
मैं तो यही कहना चाहता हूं कि आज की तारीख में अगर दूर दूर तक देखें तो ये कह सकते हैं कि कहाँ पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में। दो हज़ार सैंतालीस में विकसित राष्ट्र बन जाएगा अगर इसी रफ्तार से चलते रहे, सारे देश का समर्थन मोदी जी को मिलता रहा, भारतीय जनता पार्टी को मिलता रहा, तो जिस तरह से जो पुराने मुद्दे चल रहे थे कि राम मंदिर का मुद्दा था, आज राम मंदिर हमारे सामने है। तीन सौ सत्तर का मुद्दा था, तीन सौ सत्तर समाप्त हो चुका है। कश्मीर में शांति बहाली हो चुकी है, कश्मीर का विभाजन करके प्रदेश के रूप में उसको विकसित किया जा रहा है। इसी तरह से जितने भी अब सी ए अभी लागू हो गया है, एन आर सी लागू होना, समान नागरिक संहिता उसको लागू किया जाना है। यानी कि हम सब ये देख सकते हैं कि मुझसे पहले जो इंद्रजीत सिंह अभी कह रहे थे कि मोदी जी की जो गारंटी है, जो जो मोदी जी ने पिछले घोषणा पत्र में कहा था, गारंटी के साथ कहा था, वो सब इम्प्लीमेंट हो चुका है। और अगर मोदी जी ये कह रहे हैं कि दो हज़ार सैंतालीस में भाजपा विकसित राष्ट्र रहे बन, बन जाएगा, भारत विकसित राष्ट्र बन जाएगा, तो हम सबको ये विश्वास रखना चाहिए कि भारत विकसित राष्ट्र बन जाएगा।
देखिए, आप लोगों से बात हुई और जिस तरह से बात आप लोगों ने कही, जिस तरह से मुद्दे बताए हैं, चाहे वो सीए की बात हो या जो गारंटी मोदी जी ने दी थी, उस मोदी उस गारंटी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरा किया है। और यही वजह है जो जो लक्ष्य रखा गया है यूपी में अस्सी अस्सी सीट जीतने का और पूरे देश में चार सौ पार का, तमाम मुद्दे बताएं कि क्यों, कैसे ये जो भारतीय जनता पार्टी है जो नारा दे रखा है कि पूरे देश में चार सौ पार, चार सौ पार होगी, इसके पीछे की वजह भी बताई कि इस वजहों के पीछे ये वजह है कि इनके पीछे जो है चार सौ पार सीटें जाएंगी और पूरे देश में एक बार फिर से एनडीए की सरकार बनेगी। और जिस तरह से इनका साफ कहना है कि दो हज़ार चौबीस ही नहीं, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी मोदी की गारंटी कह रही दो हज़ार में भारत को विकसित राष्ट्र बनाने का, तो वो भी मोदी जी पूरी करेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट अनिल सैनी के साथ अनूप चौधरी, HornbillTV लखनऊ।